Hello मेरे प्यारे भाइयों और उनकी बहनों, कैसे हो आप सभी? मेरा नाम है आकांक्ष आत्रे और आज हम अपना class 10th History का जो chapter नंबर 1 है The Rise Of Nationalism in Europe, उसको फर्दर प्रोसीड करेंगे। इससे पहले भी मैं इस chapter पर वीडियोस बना चुका हूँ, जिन वीडियोस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी की डिटेल्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए मैं चलता हूँ खेलने के लिए, आपसे मिलूंगा बाद में। All the best. तो चलिए देखते हैं, जो इससे प्रीवियस वीडियो थी हमने उसमें देखा था the strange case of Britain, यानी कि एक तरह से ब्रिटेन की जो वहाँ पर अजीब दास्तां थी वो हमने पढ़ी थी, जिसमें आप सभी ने मुझे अपनी दास्तान भी सुनानी चाहिए होगी, लेकिन आपने नहीं सुना पाए। तो चलिए क्या छोड़िए, इस topic को हमने देखा था, यानी कि एक तरह से यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन हमने देखा था। उसमें एक तरह से हमें पढ़ा था कि जो मॉडल है एक राष्ट्र का निर्माण के लिए विद्वानों के द्वारा तर्क वितर्क दिए गए थे कि एक राष्ट्र का मॉडल जो हो सकता है ब्रिटेन का वो था ग्रेट ब्रिटेन। उसके बाद क्या होता है, <clears throat> उसके बाद वहाँ पर जो ब्रिटिश में है 18वीं शताब्दी से पहले वहाँ पर ब्रिटिश राष्ट्र का नाम का कोई ऐसा कंट्री नहीं था, लेकिन बाद में जो वहाँ की उनके ब्रिटिश के लोगों की जो पहचान बनी थी, यानी उनकी ब्रिटिश राष्ट्र के होने से पहले जो वहाँ के लोगों की पहचान थी एक तरह से कौन कौन से लोगों की, इंग्लिश, वेल्श, स्कॉटिश और आयरिश लोगों की जो पहचान थी वो थी एथनिक वंश। एथनिक मैंने आपको बताया था एक जनजाति यानी एक तरह का ग्रुप, जैसे हमारे इंडिया में होता है ना कास्ट सिस्टम, एक ऐसे ही नहीं, एक एथनिक यानी एक अलग अलग समुदाय के लोग की वहाँ पर उनकी जो बोलचाल थी, भाषा थी, वो एक तरह से उनकी पहचान थी ब्रिटिश राष्ट्र के होने से पहले। उसके बाद क्या देखा था हमने, हमने देखा था कि कैसे इंग्लिश जो लोग यानी अंग्रेज जो है वो अंग्रेजी पार्लियामेंट में अपने ही मेंबर्स ज़्यादा डोमिनेट करते हैं, यानी कि इंग्लिश पार्लियामेंट में इंग्लिश मेंबर्स की जो तादाद थी वो बहुत ज़्यादा थी, जिस कारण से बाद में 1688 में वो वहाँ के जो शासक है उससे पावर छीनकर कूटनीतिक तरीके से उससे पावर छीन लेते हैं इंग्लिश पार्लियामेंट वहाँ के मोनार्की से। उसके बाद क्या होता है, इंग्लिश पार्लियामेंट जो होती है वो द एक्ट ऑफ यूनियन 1707 में एक United Kingdom of Great Britain के नाम से फॉर्मेशन करती है, जिसमें वो क्या करता है, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड एक्ट ऑफ यूनियन बनाते हैं यूनाइटेड किंगडम ग्रेट ब्रिटेन के नाम से। और उसके बाद इंग्लैंड भली ही चालाकी से स्कॉटलैंड का दमन करना शुरू कर देता है उसका हर जगह। उसके बाद आयरलैंड का भी वही हाल करता है। फिर बाद में जब यूनिफिकेशन एक तरह से ब्रिटेन हो जाता है ब्रिटिश का, इन सभी इलाकों पर कब्जा करके वहाँ पर नए नए ब्रिटिश फ्लैग फ्लैग बनाया गया, यूनियन जैक।
उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद नेशनल एंथम भी बनाई गई। नेशनल एंथम को मैंने आपको एक शॉर्ट तरीका बताया था जी एस ओ एन के यानी कि नेशनल एंथम का क्या नाम दिया गया? God save our noble king. G S O N के से आप इसको याद रख सकते हो क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है क्या क्या चेंजेस हुए थे। और उसके बाद क्या था? The English language were actively promoted, English language भी प्रमोट की गई। एक बात और, जो इंग्लिश जो लोग थे यूनियन एक्ट में बनाए गए थे स्कॉटलैंड और इंग्लिश के बीच में, इंग्लैंड के बीच में हुआ था, उसने क्या किया था, उसने स्कॉटलैंड पर इतना दमन कर दिया था उसका बेचारा वो अपनी खुद की भाषा ही बोलना भूल गए थे और खुद की जो सांस्कृतिक पोशाक थी उसको भी पहनना एक तरह से भूल गए थे। हमने यहाँ पर पढ़ा भी था, कहाँ पर पढ़ा था? जो उनकी गैलिक भाषा थी, गैलिक भाषा थी ना स्कॉटिश की, ये यहाँ पर, ठीक है। तो बाकी की डिटेल्स तो आपको उससे फिर ये वीडियो मिल जाएगी जहाँ पर मैंने कंप्लीट डिटेल एक्सप्लेनेशन इसका किया है। आज का जो हमारा टॉपिक है ये इस chapter का सेकंड लास्ट टॉपिक होने वाला है। हाँ, इसके बाद मुझे लगता है बस एक वीडियो हो रहा है कि फिर उसके बाद ये chapter आपका फिनिश। आज का हमारा बड़ा ही खूबसूरत सा एक टॉपिक है visualising the nation, इसको हम शुरू करेंगे। Visualising the nation, इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आप इस हेडिंग से जो हमने पढ़ी इससे क्या समझते हो, आप इसको खुद से थोड़ा बहुत सोचिए। Visualising the nation का मतलब एक तरह से राष्ट्रीय कल्पना। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, अगर आपको कोई मौका दे और आपसे पूछे कि एक राष्ट्र की कल्पना कैसी हो सकती है तो आप उसका क्या उत्तर दोगे, यानी क्या आंसर दोगे? खुद से जरा वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए, थोड़ा बहुत सोचिए खुद से, तभी chapter में मजा आएगा, टॉपिक में मजा आएगा, क्योंकि 10-15 मिनट बाद आपको बड़ा ही रिलैक्स फील होने वाला है, ये आपसे मेरा प्रॉमिस है। बस आप एक एनसीईआरटी की बुक ले लीजिए और साथ में एक पेंसिल ले लीजिए, जहाँ पर भी डिफिकल्ट वर्ड्स या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आएंगे उसको मार्क करते चलना है। और हाँ, इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ शॉर्ट पॉइंट्स हैं वो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आपके कोई रीजन में काम आएंगे। बहुत बड़ा इंट्रो हो गया है तो चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं। विजुअलाइजिंग the nation यानी एक राष्ट्र की कल्पना कैसे हो सकती है, चलिए देखते हैं। While it is easy enough to represent a ruler through a portrait or a statue, इसका मतलब है कि किसी शासक को एक चित्र या मूर्ति के रूप में अगर आप दर्शाते हो यानी उसकी अभिव्यक्ति करते हो वो तो आसान है, यानी एक मूर्ति बना दी शासक की और उसके एक से रिप्रेजेंट करना तो आसान है मूर्ति बनाकर, लेकिन how does एक तरह से how does one go about giving a face to a nation, लेकिन एक तरह से राष्ट्र का मानवीकरण कर करके इस प्रश्न को कैसे हल किया जाए, आप समझे नहीं क्या? एक तरह से आप इसको समझिए, अगर आपको मौका दिया जाए कि एक राष्ट्र की कल्पना करनी है तो आप उसको राष्ट्र की मूर्ति को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, यानी कि राष्ट्र को कैसे दर्शाएंगे। एक शासक को तो हमने दर्शा दिया मूर्ति बनाकर, लेकिन अगर राष्ट्र को दर्शाना हो तो आप उसको कौन सा चेहरा देना चाहेंगे, ये चीज़ यहाँ पर आपको बताई गई है। Artist In the eighteenth and nineteenth centuries found a way out by personifying a nation. अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि 18वीं शताब्दी और 19वीं शताब्दी में जो वहाँ के आर्टिस्ट थे, यानी एक तरह से आप समझ सकते हो कवि वगैरह थे, जो कवि लोग होते हैं, रचयिता होते हैं, वो लोग, उन लोगों ने एक राष्ट्र की मानवीकरण करके इस प्रश्न को एक तरह से हल किया। ठीक है, पर्सनिफाइंग यानी एक तरह से उसका मानवीकरण, यानी इन्होंने इस समस्या को हल करना चाहा। In other words they represented a country as if it were a person. और अगर आपको दूसरे शब्द में मैं कहूँ तो ये जो आर्टिस्ट लोग थे अट्ठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में, इन्होंने जो राष्ट्र की एक तरह से कल्पना की वो एक तरह से एक व्यक्ति की समान थी, यानी कि इन्होंने एक तरह से राष्ट्र की ऐसे कल्पना की जैसे कि वो व्यक्ति ही हो, यानी कि वो व्यक्ति को एक व्यक्ति की कल्पना उन्होंने एक राष्ट्र के समान की कल्पना के बराबर रख दी। आगे क्या होता है, nations were then portrayed as female figures. हाँ, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। Nations were portrayed as female figures. उसके बाद इन्होंने जब एक व्यक्ति के तौर पर राष्ट्र की कल्पना की तो वो व्यक्ति कौन, एक तरह से इस व्यक्ति को इन्होंने फीमेल फिगर्स के नाम से बताया, यानी वो व्यक्ति एक फीमेल फिगर थी, यानी कि एक महिला रूपक के रूप में एक राष्ट्र की कल्पना उन लोगों ने की। The female form that was chosen to personify that nation did not stand for any particular woman in real life. अब होता क्या है, जिस एक, जिस महिला की एक तरह से महिला की ये कल्पना करते हैं एक राष्ट्र के तौर पर, वो असल में कोई रियल लाइफ में वुमेन नहीं है, यानी एक तरह से कल्पना ही है, वो एक स्टैचू उन्होंने बनाया है। रियल लाइफ में ऐसी कोई वुमेन या महिला एग्जिस्ट नहीं करती। Rather it sought to give the abstract idea of a nation a concrete form. बल्कि ये तो एक राष्ट्र के विचारों को एक तरह से एब्स्ट्रैक्ट आइडिया देते हैं, यानी उसके राष्ट्र के विचारों को एक तरह से और स्ट्रॉन्ग बनाता है। एक अगर हम राष्ट्र की कल्पना एक महिला के तौर पर करें तो वो एक राष्ट्र के विचारों को एक तरह से और सुदृढ़ और स्ट्रॉन्ग बनाता है। That is the female figure became an allegory of the nation. यानी कि इसीलिए जो फीमेल फिगर थी, यानी कि एक तरह से नारी रूपक चीज़ वहाँ पर एक तरह से कल्पना की गई थी, जिसकी एलोगेरी का मतलब रूपक ऑफ the nation, ये वहाँ की एलोगेरी बन गई, यानी एक तरह से रूपक चीज़ बन गई, यानी कि हर राष्ट्र की कल्पना एक तरह से फीमेल फिगर के तौर पर की जाने लगी। You will recall that during the French Revolution artist use female allegory to portray ideas such as liberty, justice and republic. अगर आपको याद हो, हाँ देखिए, अगर आपको याद हो, हमने फ्रेंच रिवोल्यूशन क्लास नाइन्थ में जो हमारा chapter नंबर वन था हिस्ट्री का वो पढ़ा था, वहाँ पर हमने एक टॉपिक आया था जहाँ पर मिडिल क्लास के जो लोग थे वो नोबल एज के खिलाफ अपना विद्रोह दिखाते थे। याद होगा आपको, अगर आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हो, तीन स्टेट्स थी ना हमारी, और उसमें थर्ड में स्टेट्स में मिडिल क्लास के लोग आते थे, यानी जो एक तरह से अवांछित वर्ग था, बाकी की पहली स्टेट थी कैलर्जी और दूसरी नोबेलिटी। तो उन लोगों ने नोबेलिटी के नोबेलिटी के खिलाफ विद्रोह अपना दिखाना शुरू कर दिया था। और वो विद्रोह कैसे दिखाया था, उन्होंने अपनी कॉस्ट्यूम्स, अपने पहनावे को उनसे अलग कर लिया था, जिसमें उनके पहनावे में क्या क्या चीज़ झलकती थी, सच एज लिबर्टी यानी स्वतंत्रता, जस्टिस न्याय एंड रिपब्लिक। एक तरह से फीमेल एलोगरी उन्होंने बनाई थी जिसमें उन सभी ने ये चीज़ें इंक्लूड की थी। और these ideas were represented through specific objects और सिंबल्स। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये आइडियाज़ या तो ऑब्जेक्ट्स को यूज़ करके कोई एक अलग से ऑब्जेक्ट बना दिया जो कि उसको रिप्रेजेंट करता है, या फिर सिंबल्स बनाकर अपनी विचार वहाँ पर रिप्रेजेंट किए जाते थे। अगर आपको याद हो, हमारे स्ट्रिप्ड लोअर होते थे, धारियों वाले और घुटनों तक के हमारी कॉस्ट्यूम वहाँ पर होती थी नोबलिस्ट की, जो कि मिडिल क्लास के लोगों से अलग थी। वही चीज़ है, as you remember the attributes of liberty are the red cap. हाँ, अगर आपको याद हो जो मिडिल क्लास के लोग थे उन्होंने रेड कैप पहननी शुरू करी थी नोबलिस्ट के जो कॉस्ट्यूम थी उसके अलग, यानी नोबलिस्ट उन्होंने जो नोबलिस्ट लोग वहाँ पर पहनते थे, पहना हुआ था वहाँ पर वही चीज़ें यानी डेस्पोटिक पावर्स थी, उन सभी को वही चीज़ें करनी पड़ती थी, लेकिन उन्होंने अपना विद्रोह जताने के लिए उनसे ये बदलाव किए थे। सेम इस तरह वे रेड कैप भी पहनते थे लिबर्टी को शो करने के लिए यानी स्वतंत्रता दिखाने के लिए, और द ब्रोकन चेन और ब्रोकन चेन को रिप्रेजेंट करने के लिए। ये while justice is generally a blindfolded women carrying a pair of weighing scales, और न्याय को रिप्रेजेंट करने के लिए एक ब्लाइंड फोल्डेड यानी कि एक पट्टी बांधी हुई एक महिला होती थी, carrying a pair of weighing scale जो हाथ में तराजू को लिए रखती थी, यानी एक तरह से सिंबल्स और स्टैचू रिप्रेजेंट किए जाते थे, <clears throat> जो कि आपको ये आपने नाइन्थ में भी पढ़ा हुआ एक तरह से बताया हुआ है इन लोगों ने। आगे क्या होता है, similar female allegories were invented by artist in the nineteen century to represent the nation. बिल्कुल इसी तरीके से जब नाइनटीन शताब्दी में, अट्ठारह उन्नीस शताब्दी में जो बात की है, उस समय आर्टिस्ट जो लोग थे उन्होंने ये चीज़ अपनाई एक राष्ट्र की कल्पना को रिप्रेजेंट करने के लिए, यानी राष्ट्र की एक महिला रूपक <clears throat> कल्पना होने के लिए उन्होंने यही चीज़ें अपनाई। In France she was Christian Marini Mariani a popular Christian name. हाँ, फ्रांस में जो फीमेल एलोगेरी यूज़ की गई एक राष्ट्र की कल्पना के लिए, उसका नाम यहाँ पर क्या बताया, मरियनी। एक फ्रांसीसी वर्ड है, आप, आप इसका प्रोनाउंसिएशन जैसे करना चाहे कर सकते हो। मरियनी सबसे पहला तो ये है, इसमें यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, इसको जरूर अंडरलाइन करना है, ठीक है। ए पॉपुलर क्रिश्चियन नेम, ये एक तरह से क्रिश्चियन नेम है, which underline the idea of people's nation, जो कि एक जन राष्ट्र के विचारों के एक तरह से रेखांकित करता है। Her characteristics were drawn from those of liberty and the republic.
एक तरह से जो मेरियनी है फ्रांस की, एक तरह से फीमेल एलोगरी क्या रिप्रेजेंट करती है, लिबर्टी एंड द रिपब्लिक, एक तरह से गणतंत्र और स्वतंत्रता को दिखाती है। अंडरलाइन करेंगे मैरियनी के बारे में अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आप ये लाइन आपको वहाँ पर लिख कर आनी है, ठीक है। द रेड कैप, ये रेड कैप यानी स्वतंत्रता को दर्शाती है, जो कि रेड कैप मैंने किस लिए यूज़ किया है, लिबर्टी के लिए। ट्राई कलर nationalism के लिए, जो कि राष्ट्रवादी एक तरह से हमारी पहचान होती है। झंडा द कोकेड, और ये एक तरह से कुछ कलगी के रूप में है, कुछ एक तरह से आप कॉस्ट्यूम में कुछ होगा वहाँ पर, आप उसको समझ सकते हो, यानी कपड़ों में पहनावे में होगा कुछ। फ्रांस में statues of Marianne were erected in public squares to remind the public of the national symbol of unity and to persuade them to identify it. अब जो फीमेल एलोगेरी थी मरियनी, अब होता क्या है, इसके एक तरह से जो मूर्तियाँ थी वो पब्लिक स्क्वायर्स में खड़ी करने लगे, यानी वहाँ पर लगाने लगे, यानी कि चौराहों पर, जो पूरे राष्ट्र में चौराहों पर लगाने लगी एक तरह से। क्यों? To remind the public of the national symbol of unity. वहाँ की जो जनता थी उनको जो सिंबल ऑफ यूनिटी यानी एकता का जो हमारी पहचान होती है, उन सभी को याद दिलाने के लिए, याद बनाए रखने के लिए, and to persuade them to identify it, और उन सभी को एक तरह से बार बार से याद दिलाने के लिए जो फीमेल एलोगेरी थी हमारी मरियनी, उनकी मूर्तियाँ चौराहों पर रखने लगे। उसके बाद क्या होता है, Marianne images were marked on coins and stamps. अब जैसे इंडिया में होता है, हमारे यहाँ पर हमारे जो गांधी जी है उनका फोटो हमारी करेंसी पर छपा हुआ होता है, सेम इसी तरीके से ये फीमेल एलोगेरी जो थी वहाँ की राष्ट्र की, उसको वहाँ के कॉइन्स और स्टाम्प्स पर भी छापने लगी, यानी मोहर लगने लगी। Similarly Germania become the allegory of German nation. जो मैरियनी थी <clears throat> मरियनी थी, ये कौन किसकी फीमेल एलोगेरी थी? यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, फ्रांस की। और जर्मन की जो फीमेल एलोगेरी थी, यानी एक राष्ट्र की कल्पना आप महिला के रूप में समझ सकते हो रूपक रूपक में, वो थी जर्मेनिया, मैरिनिया एंड जर्मेनिया, जिसका मैंने आपको जो थंबनेल है उन पर दोनों के नाम बताए हुए हैं क्योंकि ये इसमें इंपॉर्टेंट था। इनके बारे में एक एक लाइन पूछी जा सकती है जिसे आपको एग्जाम में लिखना पड़ सकता है। In visual representation Germania wears a crown of oak leaves. अगर आप इसकी एक तरह से कल्पना करें, विजुअलाइजेशन करें इस महिला का, तो ये क्या वियर करती है, क्राउन, यानी एक तरह से एक मुकुट, एक ताज पहनती है ओक लीव्स का। ये इसकी एक लाइन है इस जर्मेनिया से रिलेटेड। आपके एग्जाम में मरीनिया एंड जर्मेनिया में डिफरेंस जरूर पूछा जाएगा। तो पहली बात, मरीनिया फ्रांस की फीमेल एलोगेरी थी, जर्मेनिया जर्मन की। दूसरी बात, मरियनी में एक तरह से सिंबल ऑफ यूनिटी को दर्शाने के लिए ये चीज़ें रखी जाती थी, और मरियनी को वहाँ के कॉइन्स और स्टाम्प्स पर भी मार्क करने लगे, कर, किया जाने लगा था। उसके बाद जर्मेनिया को रिप्रेजेंट करने के लिए जर्मेनिया क्या पहनती थी, ताज पहनती थी ओक लीव्स का, as the German oak stand for heroism. क्यों? क्योंकि वहाँ के जर्मन के लोगों का मानना था कि जो जर्मन ओक है वो हीरोइज्म के लिए स्टैंड होता है, यानी बलूत एक तरह से, हीरोइज्म का मतलब बलूत वीरता का एक तरह से प्रतीक होता है। <clears throat> वहाँ पर होगा, क्या नाम, जर्मन में हीरोइज्म बलूत वीरता का एक तरह से प्रतीक होता है। तो आज का हमारा टॉपिक तो खत्म हो गया, बस एक टॉपिक और इसका रह गया है। एलोगेरी के बारे में देखिए, आपको एक एक तरह से डेफिनेशन दी गई है, आप एलोगेरी कैसे समझ सकते हो। When a night abstract idea for instance need and freedom liberty express through a person और थिंग, यही चीज़ जब एक तरह से किसी भी चीज़ को दर्शाना हो, फ्रीडम लिबर्टी भावनाओं को किसके जरिए, एक पर्सन या एक थिंग के जरिए, उसी विचार को यहाँ पर एलोगेरी कहा गया है। And allegorical story has two meanings, one literal and one symbolic. इसी एक तरह से दो ही मीनिंग होते हैं, एक तो लिटरल होता है एंड वन सिंबॉलिक होता है। ठीक है, तो बस आप इसको खुद से एक बार पाँच मिनट रिवाइज कर लीजिए। इस टॉपिक के शॉर्ट नोट्स, एक छोटा सा ही टॉपिक था, इसके शॉर्ट नोट्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, बाकी की डिटेल्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही है। कुछ और डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, खुद से इसको रिवाइज कर लीजिए। हम मिलेंगे इससे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक होने वाला है, और आखिरकार इस जो आपका टॉपिक है खत्म हो जाएगा। तो चलिए मैं मिलता हूँ उससे बाद में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।